उम्शान्ति, आज बाबा के 11 जून 2021 के साकार मधुर महावा के हैं, आज शुक्रिया दिवस पर सरप्रथम हम बाबा का शुक्रिया करते हैं, जो परम शिक्षक बन कर प्रति दिन हमें पढ़ाने के लिए आते हैं और बहुत प्यार से समझाते हैं, बाबा आपका शुक्रिया आज शुक्रिया दिवस पर बाबा ने बच्चों से मीठी मीठी दुरूहान की है कि बच्चे आप कब से रहा भूल गए हो सत्यूग से भूले हो या द्वापर से भूले हो आप सत्यूग से ही रहा भूल गए अब बाबा रहा बताने के लिए आए है सुक धाम की भी रहा बताते हैं शांती धाम की भी रहा बताते हैं सब मनुश्य आत्माई रावन की दलदल में फसी हुई है बाबा करके उस दुबन से निकालते हैं और बच्चों में से भी वो बच्चे दुबन से निकाल सकते हैं जो इच्छा मात्रम अविद्या हैं, जिने स्वैम के प्रति कोई इच्छा ने, अच्छा कपड़ा पहनू, अच्छा खाऊं, यहां पुवन वाह में हो, यहां तक के अपने शरीर को भी भूल जाना है, जो बच्चे आतम अभिमानी बनते हैं, देभान को भूल जाते हैं, व ब्रह्मा के द्वारा, जो बच्चे ज्ञान सुनते हैं, वो ब्रह्मा मुखवन शावली ब्रामन हैं, बाबने का यह ब्रह्मा मेरा बच्चा भी है, और मेरी वन्नी भी है, इनके मुख से मैं तुम्हे ज्ञान अम्रित देता हूं, माताओं की संभाल के लिए सरस्वती को और वो प्रैक्टिकल में इस समय पार्ट चल रहा है। बाबा ने समझाया कि मैं तुम बच्चों को घर की रहा भी बताता हूं और स्वधरम में टिकना भी सिखाता हूं। जब आप बच्चे अपने स्वधरम में टिकते हूं कि मैं आत्मा शांत स्वरूप हूं। शांती देश से यहां आई हूं पार्ट बचाने। फिर आप चिंतन करते हूं तो पार्ट बचाने में बड़ा मजा आता है। आपको यहां पर अपना पार्ट शांत स्थिती में रहक अगर कहीं बुद्धी भटकती है, तो अपने आपको याद दिलाना है, कि हम वनवाह में हैं, जेवरादी भी हम नहीं पहन सकते, बाबा ने सावधान किया, आजकल के समय में आप बच्चों को जेवरादी नहीं पहनने, बाबा को बहुत प्यार से याद करना है, स्टूडें थाख खुशी रहे। बहुत सुन्दर बाबा ने कही, ये मेरा है, ये मेरा है, ये मेरा मेरा पन छोड़ कर आतम अपिमानी बनने की मेहनत करो, जितना आतम अपिमानी बनेंगे, उतना दुबन से निकलते जाएंगे औरोंको भी निकालने में मदद करेंगे। संपूरण वफादार्गी बहुत सुन्दर बात बाबा ने समझाई कि जो बच्चे जबसे बाबा के बने समय, संकल्प, शब्द और करम उन्हें सही प्रयोग करते हैं, जरा भी व्यर्थ नहीं जाने देते हैं, जबसे बाबा के बने ऐसे नहीं कि एक सेकंड व्यर्थ गया, एक पैसा ही व्यर्थ गया, उसकी पूरी पूरी संभाल करते हैं, तन से भी कोई व्यर्थ करम नहीं करते, ऐसे बच्चे को कहेंगे संपूरण वफादार आत्मा, शिरीमत का यथार्थ प्रयोग करना है, तुम सच्चे सच्चे राज योगी, राज रिशी हो, रिशी पव पवित्र को कहा जाता है, आज हम चलते फिरते अभ्यास करेंगे, मैं संपूरण वफादार आत्मा हूँ, अब सुनते हैं मोडले विस्तार से, बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, तुम अब सच्चे सच्चे राज योगी हो, तुमें राज रिशी भी कहा जाता है, राज र तुमें राज रिशी भी कहा जाता है, राज रिशी माना ही पवित्र, कुशने तुम बच्चे मनुश्यों को माया रूपी रावन की दलदल से कब निकाल सकेंगे? माया रूपी रावन की दलदल से कब निकाल सकेंगे? जब तुम खुद उस दलदल से निकले हुए होंगे, दलदल से निकलने वालों की निशानी है इच्चा मात्रम अवित्या, एक बाबा के सिवाई कुछ भी याद ना आए, अच्छा कपड़ा पहने, अच्छी चीज ख ये लालच ना हूँ, तो मैं पूरा ही वनवाह में रहना है, इस शरीर को भी भूले हुए, मेरा कुछ भी नहीं, मैं आत्मा हूँ, ऐसे आतम अभिमानी बच्चे ही, रावन की दलदल से मनुश्यों को निकाल सकते हैं, गीत है तुप प्यार का सागर है, तरीक बूंद के प्यासे हम, ओम शांती, कोई समय गीत जब बजाया जाता है, तो बच्चों से गीत का अर्थ भी पूछते थे, बताओ, तुम कब से रहा भूले हो, किसी ने कहा द्वापर से, किसी ने कहा सत्यूग से, जो कहते द्वापर से भूले हैं, वो रोंग है, सत्यूग से रहा बताने वाले कोही ने जानते, वहां कोई बाप को भी जानते ही ने, तो गोया भूले हुए हैं, भूलना भी ड्रामा में नोद है, फिर अब रहा बताने आए हैं, कहते प्रभू रहा बताओ, हम सत्यूग से लेके बाबा को भूले हैं, बाबा प्रश्न पूचते हैं सुख का सागर मैं ही हूँ समु खाकर बाबा कहते हैं मैं ज्यान सागर हूँ सुख का सागर हूँ तुम भी जानते हो बरोबर पतित पावन भी एक ही है पतित पावन जो पतितों को पावन बनाने वाला वो एक है ये तो भगती मारग वाली भी मानते हैं पावन दुनिया है श प्यार का सागर है, तब ही सब उनको फादर कहके पुकारते हैं, प्रंतु वो कोन है, कैसे आते हैं, ये भूल जाते हैं, वो प्यार सागर है, वो कब आते हैं, कैसे आते हैं, ये भूल जाते हैं, पांचर वर्ष की बात है, बरोबरिन देवी देवताओं का राज्य था, सत्य यह सदगती फिर दुर्गती कैसे होती है कौन बताए बाबा आकर समझाते द्वापर से तुम्हारी दुर्गती हुई तब ही बुलाते हो तुम समझते हो कोई नई बात नहीं बाबा कलप कलप आते हैं अब नीराकार बाप आत्मों को समझाते हैं कोई भी अपनी आत्मा को न ड्रामा को वो जानते इने करके लाखों हजार वर्ष कहें फिर भी ड्रामा तो है न। ड्रामा रिपीट होता है ये तो कहेंगे न ये ज्जान बाबा बच्चों को समुक देते मुख से बात कर रहे हैं जानते हों में शिव बाबा ने ब्रह्मा द्वारा अपना बनाई ब्रामन बनाया है शिव बाबा का ये बच्चा भी है तो वन्नी भी है बच्चा भी है और इस्त्री भी है देखो कितने बच्चों की संभाल की जाती है अकेला मेल होने के कारण सरस्वती को मददगार बनाया कि बच्चों को संभालो ये बाते शास्त्रों में नहीं है ये है practical निराकार शुर्बावा ब्रह्मा तन में आए तो ब्रह्मा शुर्बावा का बच्चा भी है लेकिन ज्यान की पालना हम सब की ब्रह्मा मुक्से होती है, तो ब्रह्मा हमारी माता भी है, फिर भी माताओं बहनों की संभाल के लिए सरस्वती को मददगार बनाया, ये बाते शास्त्रों में नहीं है, बाबा ही राजयोग सिखाते हैं, जिनको राजयोग सिखाया, वो जाएं बने, चुरासी जन्मों में आए, बाइबल, कुरान, वेद, शास्त्राधी पढ़ते तो बहुत हैं, प्रन्तु समस्ते कुछ नहीं, अब तुम कोई तत्व योगी नहीं हो, तुम्हारा बाबा से योग है, अर्थार्थ बाप की याद है, तुम अभी राज्योगी र राज रिशी हो, अर्थार्थ योगी राज हो, योगी पवित्र को कहा जाता, स्वर्ग की राजाई लेने के लिए, तुम योगी बने हो, बाबा पहले-पहले कहते हैं, पवित्र बनो, योगी नामी उनका है, तुम सब राज योगी हो, ये तुम ब्रह्मा मुखवन शाव तुम आया भूला देती है, बाबा हमें पढ़ा रहे हैं, ये बात भी भूला देती है माया, तुम अपने पढ़ाने वाले टीचर को भूल जाते हो, भगवान पढ़ाते हैं, ये समझे तो नशा चड़े, स्कूल में ICS पढ़ते तो कितना नशा रहता है, तुम बच्चे तो पत्योग से हम ये रहा भूलनी शुरू करते हैं, फिर एक एक ढाका, एक एक पौड़ी, स्टेप नीचे उतरते आते, अभी तुम्हें सारा याद है, कैसे हम चड़ते हैं, कैसे उतरते हैं, ये सेड़ी अच्छी रिती याद करो, जो रासी जनम पूरे हुए, अब वापि रहा बताओ, तो हम विश्राम पाएं, सुक शांती पाएं, तुम सुक दाम में हो, तो तुम्हारे लिए वाँ सुक शांती भी है, मा कोई हंगामा नहीं, सत्योगी दुनिया में कोई हंगामा नहीं, आत्मा को शांती है, शांती के दो स्थान है, शांती धाम और सुक धाम, दुख दाम में अशान्ती है ये पढ़ाई है जानते हो हमें बाबा सुख दाम वाई शान्ती दाम में ले जा रहे हैं तुम्हें कहने की दरकार नहीं जानते हो हम यह पार्ट बजाने आए हैं फिर हमें वापिस जाना है ये खुशी है शान्ती की खुशी नहीं पार्ट बज जाने में हमें मज़ा आता है, खुशी होती है, जानते बाबा को याद करने से विकरम बिनाश होंगे, कोई कहते हैं हमें मन की शांती मिले, ये अक्षर भी रॉंग है, नहीं हम बाप को याद करते हैं कि विकरम बिनाश हों, शांत तो मन रहना सके, करम बिगर रह नहीं सकते, बाकी महसूसता आती है, हम बाबा से पवित्रता सुक शांती का वर्सा ले रहे हैं तो खुशी होनी चाहिए, यह दुख धाम, इसमें सुक हो नहीं सकता मनुश्य शांती धाम सुक धाम को भूल गए है शांती धाम को भूल गए, सुक धाम को भूल गए जिनको बहुत पैसे हैं, समझते हम सुख में हैं, सन्यासी घरबार छोड़ जंगल में जाते, कोई हंगामा तो है नहीं, तो शान्त हो जाते, प्रन्तु वो हुआ अल्पकाल के लिए, आत्मा जिसका शान्ती स्वधर्म है, उसमें तुम शान्ती में रहते हो, यहां परविर् बेहद का बाप दे रहे हैं, निराकार भगवान वाच, जानते हो हम आत्मा है, हमारा बाप परमात्मा है, परमात्मा मना परमात्मा, उनको ही बुलाते हैं, बाबा ही सबका सदगती दाता है, बाबा कहते हैं, बच्चे देही अपिमानी बनो, सोल कॉंशिस बनो, अपने को पात्मा समझो, इसमें मेहनत है, आदर कल्प से जो खाद पड़ती हैं, वो इस याद से ही निकलेगी, तो में सच्चा सोना बनना है, जैसे सच्चे सोने में खाद मिलाई, फिर जेवर बनाते, तो मसल में सच्चा सोना थे, फिर तुम्हारे में खाद पड़ती, आप सच्चा सोना थे फिर दीरे खाद पड़ी अब तुम्हारी बुद्धी में हमने पार्ट बजाया अब हम जाते पियर घर जैसे विलायत से जब पियर घर लोटते हैं तो खुशी होती है तुम्हें भी खुशी है जानते हो बाबा हमारे लिए स्वर्ग लाया है बेहद के बाप की सोग पसंद करते कोई मरता तो कहते स्वर्ग वासी हुआ सन्यासी कहेंगे जोती जोत समाया जिसमें सम्मिल चाहेंगे वो तो रहने का स्थान है जहां मात्माई रहती हैं बाकि कोई जोती वा आग थोड़े है जिसमें सम्मिल चाहें ब्रह्म महत्त्व हैं जिसमें आत्माई रह ब्रह्माहतत्व में बाबा रहते हैं, वो भी है बिंदी, बिंदी का किसको साक्षतकार हो तो समझ नहीं सकेंगे, बच्चे बहुत कहते हैं, बाबा याद करने में दिक्कत होती है, बिंदी रूप को कैसे याद करें, आधा कल्प बड़े लिग रूप को याद किया, ये भी बाबा समझाते बिंदी के तो पूजा हो ना सके इनका मंदर कैसे बनाएंगे बिंदी तो देखने में भी नाई इसलिए शिवलिंग बड़ा बनाते हैं बाकि आतमाओं के साली ग्राम बहुत छोटे छोटे बनाते अंडे मिसल बनाते कहेंगे पहले ये क्यों नहीं बताया पर मातमाओं बिंदी मिसल है बाबा केते उस समय ये बताने का पार्ट ही नहीं था अरे तुम ICS शुरू में क्यों नहीं पढ़ते हो पढ़ाई के भी काईदे होते हैं कोई ऐसी बात पूछे तो तुम कह सकते हो अच्छा बाबा से पूछते हैं वह हमारे से बड़ी टीचर है उनसे लिख कर पूछते हैं बाबा को बताना होगा तो बताएंगे या कहेंगे आगे चल समझ लेंगे एक की टाइन तो नहीं सुनाएंगे ये हैं नई बाते तुम्हारे वेदिशास्त्रों में जो है बाबा बैट सार बताते हैं ये भी भगती मारक की नूद है फिर भी तुमको पढ़ नहीं होगे ये भगती का पार्ट बचाना ही होगा पतित बनने का भी पार्ट बचाना है केते भगती के दुबन में फस गई बार से तो खुबसूरती बहुत है जैसे रुण्ये के पानी मिसल भगती भी आकरशक बहुत है बाबा केते ये रुण्ये का पानी है मृग तृष्णा के समान इस दुबन में फस जाते हैं जब इस दुबन में फस जाते हैं फिर बाबा करके इस दूबन से निकालते हैं, निकलना मुश्किल हो जाता है, एकदम फर्स जाते हैं, जाते हैं औरों को निकालने, खुद ही फर्स पढ़ते, ऐसे बहुत फर्स पढ़े, आश्रेवत सुननती, कथनती, औरों को निकाल वनती, चलते चलते फिर खुद फर्स पिर उनको निकलना बड़ा मुश्किल हो जाता, बाबा नहीं कहां कितने अच्छे-च्छे बच्छे फिर वो चले गए उन्हें निकालना मुश्किल हो जाता, बाबा को भूल जाते हैं, तो दुबन से निकलने में कितनी मेhenत लगती हैं, कितना भी समझाओ बुद्धी में न उतना खुशी होती है, जो खुद निकला होगा, उनके पाश शक्ती होगी, दूसरों को निकालने की, बाण चलाने वाले कोई तीखे होते, कोई कम्जोर होते, भील और अर्जुन का भी मिसाल है, अर्जुन साथ रहने वाला था, अर्जुन एक को नहीं, जो बाबा का बनकर बाबा के साथ रहते हैं, उन्हें अर्जुन कहा जाता, साथ में रहने वाले और बाहर में रहने वालों की रेस कराई जाती, भील अर्थार्थ बाहर रहने वाला तीखा चला गया, दृष्टांत एक का दिया जाता, बात तो बहुतो की है, तीर भी ये ग्यान का है, हर एक अपने को समझ सकते हैं, हम कितना बाबा को याद करते हैं, और कोई की याद तो नहीं आती, बाबा को कितना याद करते हैं, जो बाबा के पास रहते हैं, अर्जुन है वो, जो बाहार रहके प्राक्टिस करते हैं, फिर भी बाबानी का कोई कोई बाहर रहने वाले भी आगे चले चाते हैं, चेक करो, बाबा को कितना याद करते हैं, और किसी को याद तो नहीं करते, अच्छी चीज पहने वाँ खाने के लालच तो नहीं रहती, यहां अच्छा पहनेंगे, तो वहां कम हो चाएगा, हमें तो वनवाहां में रहना है, पहुत सिंपल रहना है, बाबा कह तुम्हें जेवर आदी भी नहीं पहनो ऐसे क्यों कहते हैं पापा बच्चों को मना करते कि बच्चों को जेवर आदी नहीं पहने क्यों इसके भी कारण अनेक है कोई का जेवर गुम हो जाएगा कहेंगे बीके को देख करके आई होंगी फिर चोर चकार भी रास्ते में चलते चीन लेते हैं, आजकल माईयां भी लूटने वाली बहुत निकली हैं, फिमेल भी डाका मारती हैं, दुनिया का हाल देखो क्या है, तुम समझते हो दुनिया बिल्कुल वैशाल ले हैं, हम यहां श्रिवाले में बैठे हैं, श्रिवाले में बैठे हैं, बाबा के साथ, वो सत् मेंने हैं आनंद स्वरूप है आत्मा की महिमा है आत्म के ते मैं प्रेज़डेंट बना हूँ मैं फलाना हूँ तुम्हारी आत्म के तियां ब्रामन है बाबा से वर्सा ले रहे हैं आत्म अभिमानी होकर रहना इसी में मेरत है यह मेरा फलाना है यह मेरा है यह याद रहता हम आत्मा भाई-भाई हैं यह बात भूल जाते हैं मेरा मेरा अनेक मेरा याद रहता है हम आत्मा भाई-भाई हैं यह बात भूल जाते हैं यह मेरा मेरा छोड़ना पड़ता मैं आत्मा हूं इनकी आत्मा भी जानत है बाबा समझा रहे हैं मैं भी सुनता रहता हूं पहले मैं सुनता हूं भले मैं भी सुना सकता हूं प्रंतों बच्चों के कल्यान अर्थ कहता हूं तुम सदा समझो कि शुव बाबा समझाते हैं विचार सगर मन्थन करना बच्चों का काम है यसे तुम करते हो यसे मैं भी कर नहीं तो पहले नंबर में कैसे जाएंगे, लेकिन अपने को गुप्त रखते हैं, बाबा अपने आपको गुप्त रखते हैं, अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्छो प्रती, मात पिता बाप तदा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग, रुखनी बाप की रुखनी ब बाप तदा को, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया, धार्ना के लिए सार, मुख्य बाते हैं, मेरा मेरा सब छोड अपने को आत्मा समझना है, आत्म अभिमानी रहने की मेहनत करनी है, यहां बिलकुल वनवाह में रहना है, कोई भी पहनने, खान की इच्छा से, इच्छा मात्रम अविद्या बनना है, कोई भी खाने, पीने की इच्छा से, पहनने की इच्छा से, इच्छा मात्रम अविद्या, अर्थात इच्छा नहीं रखनी है, पार्ट बजाते हुए, करम करते, अपने शांती स्वधर्म में स्थित रहना है, शांत हर संकल्प, शब्द, समय, कर्म द्वारा इश्वरिय सेवा करने वाले संपूरण वफादार भव। व्यर्थ नहीं जाने देते, जब से जनम हुआ, तब से संकल्प, समय, कर्म, सब इश्वरिय सेवार्थ हूं, यदि इश्वरिय सेवा की बजाएं, कहीं भी संकल्प वा समय जाता है, व्यर्थ बोल निकलते हैं, या तन द्वारा व्यर्थ कारे होता है, तो नहीं संपूरण सम्पूरण वफादार अर्था सब कुछ सफल करने वाले सम्पूरण वफादार अर्था सब कुछ सफल करने वाले समय भी संकल्प भी श्वास भी हर कर्म को सफल करने वाले इसे लोगने शिरीमत को यथार्थ समझ कर उस पर कदम कदम चलने में सफलता समाई हुई है शिरीमत को यथार्थ समझ के कदम कदम उस पर चलने में सफलता समाई हुई है आज अब भ्यास करेंगे मैं संपूरण वफादार आत्मा हूँ ओम शान्ती आज की अव्यक्त मुरली जरूर सुने उसके लिए उपर दिये गए बोक्स को टच करें